इंडिन प्रीमियर लीग का पंदरवा सीजन यानी IPL 2022 अब अपने आखरी दौर की तरफ बढ़ रहा है टोर्नामेंट में आज 50 वा मैच खेला जाएगा और फिर इसके बाद प्ले ओफ और फाइनल समेत सिर्फ 24 मुकाबले बांकी रह जाएंगे तो चलिए आपको बता देते हैं कि अब तक इस सीजन किन बले बाजों के बले से निकले हैं टोर्नामेंट के सबसे लंबे छक्के इस लिस्ट में पाँचवे नमबर पर हैं पंजाब किंग्स की तरफ से खेल रहे लियाम लिविंग्स्टन जिन्होंने हैदरबाद के खिलाफ 106 मीटर का लंबा छक्का लगाया था वहीं चौथे नमबर पर राजस्थान रॉयल्स के जोस बटलर हैं जिनके बले से दिली कैपिटेल्स के खिलाफ 107 मीटर लंबा छक्का निकला था जबकि तीसरे नमबर पर भी पंजाब किंग्स के लियाम लिविंग्स्टन है जिन्होंने चेन्ने के खिलाफ 108 मीटर का छक्का जड़ा है लिस्ट में दूसरे नमबर की बात करें तो यहां मुंबई इंडियन्स की तरफ से खेल रहे युवा बलेबास डिवॉल्ड ब्रेविस का नाम आता है जिन्होंने पंजाब किंग्स के खिलाफ 112 मीटर का लंबा छक्का लगाया था अब आपको बताएं कि अब तक टोर्नामेंट का सबसे लंबा छक्का किसने लगाया है उससे पहले आप ये जान लें ये छक्का मंगलवार को गुजरात और पंजाब के बीच हुए मैच में लगा था और ये 117 मीटर लंबा छक्का भी लियाम लिविंग्स्टन के बल्ले से ही निकला यानि अब तक के 5 सबसे लंबे छक्कों में से 3 अकेले लियाम के नाम ही दर्ज हैं ये ज तक के बल्ली से लंबे भी लियाम के नाम ही टूंबे लियाम के लिए लिए हुआंवे गए लिए उगाष्टन के लिए लिए वगाष्टन